इससे पिछले मॉड्यूल्स में हम Qualitative Research और Quantitative Research as methodological choice of researcher पे बात कर चुके हैं। मैं इस मॉड्यूल में इन दोनों का कंपैरिजन आपके सामने रखना चाहता हूँ ताकि आप इन दोनों में फ़र्क कर सकें, और दूसरी वजह इस फ़र्क के साथ साथ इनको इनकी रिसर्च अप्रोच यानी इंडक्टिव डिडक्टिव और उससे पीछे फ़िलासफ़ी ऑफ रिसर्च यानी पॉजिटिविज़म और इंटरप्रेटिविज़म, इनके साथ अलाइनमेंट आप डेवलप कर सकें कि ये जब हम इनको इनको चूज़ करेंगे तो इसकी बैकवर्ड इम्प्लीकेशंस किस किस के साथ मिलती हैं, क्योंकि ये तमाम बातें अलाइन होंगी तो आप अपनी रिसर्च का प्रोसेस ठीक तरीके से कंडक्ट कर सकेंगे। इसमें स्लाइड में आप देखें तो हमने इनको पांच डिफरेंट बातों पे कंपैरिजन आपके सामने रखा है इस स्लाइड में, यानी ये दोनों Quantitative Research और Qualitative Research आपस में अगर कंपेयर किया जाए तो कंपैरिजन बेशुमार तरीक़ों से हो सकता है जी, लेकिन ये बुनियादी चार पांच चीज़ें हैं जिनका फ़र्क अगर हम समझ लें कि ये इन इस बेसिस पे यानी टाइप ऑफ डाटा की बेसिस पे, एनालिसिस की बुनियाद पे, ये स्कोप ऑफ इंक्वायरी की बुनियाद पे, ये अपने प्राइमरी एडवांटेज जो इनके हैं दोनों के कंपैरेटिव उनकी बुनियाद पे और इनकी लिमिटेशंस की बुनियाद पे ये एक दूसरे से कैसे फ़र्क हैं, तो आपको ये बात हेल्प करेगी इनको इसकी रिसर्च अप्रोच और फ़िलासफ़ी के साथ कनेक्ट करने में। मसलन अगर हम पहली यार्ड स्टिक ले लें जो हमने यहाँ रखी, टाइप ऑफ डाटा, तो देखिए Quantitative Research में डाटा आपके पास न्यूमेरिकल फॉर्म में कलेक्ट होता है और अगर वो न्यूमेरिकल फॉर्म में ना भी हो तो हम उसको कोडिंग करके न्यूमेरिकल फॉर्म में ले आते हैं, क्योंकि हमारे पास जितने भी टूल्स हैं डाटा एनालिसिस के Quantitative Research में वो सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यूज़ का एनालिसिस करते हैं। स्टैटिस्टिक्स बुनियादी हमारे पास टूल है इसका, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस, तो स्टैटिस्टिकल एनालिसिस तो जो नॉन न्यूमेरिक डाटा है उस पर होता ही नहीं, तो लिहाजा Quantitative Research में डाटा इधर हमारे पास खुद ही न्यूमेरिक फॉर्म में आता है या अगर नॉन न्यूमेरिक आता है तो हम उसको न्यूमेरिकल फॉर्म में कोड करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। जबकि इसके मुकाबले में Qualitative research में आपके पास डाटा नैरेटिव फॉर्म में होता है, वर, वर, वर्बेटम की शक्ल में या वर्ड्स की शक्ल में होगा, पिक्चर्स की शक्ल में होगा, वीडियो की शक्ल में होगा, ग्राफिक्स की शक्ल में होगा, किसी इस तरह की शक्ल जो नॉन न्यूमेरिक फॉर्म में है। क्यों कि उसके एनालिसिस के मेथड स्टैटिस्टिकल नहीं है। उनके एनालिसिस के मेथड में थीम्स को सॉर्ट आउट करना, उनमें से लार्जर थीम्स इमर्ज करना, उनकी डिस्क्रिप्शंस को एनालाइज करना, इस तरह के तरीके हैं। तो लिहाजा वो Quantitative Qualitative Research में इसकी सूरत डाटे की दूसरी तरह से होती है। ये एक मेजर डिफरेंस है। इसी तरह एनालिसिस के वक्त टेक्निक्स का फ़र्क है। Quantitative में आपके पास दो तरह के एनालिसिस हैं, फ़र्ज़ कर लीजिए। एक आप डाटे के डिस्क्रिप्टिव्स निकाल सकते हैं जिसमें एवरेजेस हैं, उसकी स्टैंडर्ड डेविएशन है, इस तरह की वैल्यूज़ हैं, और फिर उन चीज़ों को आप ग्राफिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जबकि जब हम Qualitative एनालिसिस में जाते हैं तो वो बुनियादी तौर पे थीम्स की आइडेंटिफिकेशन का नाम है। आप प्राइमरी डाटा जो कि वर्ड्स की शक्ल में हो या पिक्चर्स हों, वीडियोस हों, ग्राफिक्स हों, आप उस डाटे से कॉमन कॉमन बेसिस पे थीम्स जो हैं वो कंक्लूड करते हैं और फिर उन थीम्स के अंदर आने आने वाले डाटे की वजाहत करते हैं। अगर मैं एक लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल करूँ जो इसको एक्सप्लेन करने में वजाहत कर सकता हो, तो वो ये है कि आप Quantitative Research में हमारी पॉलिसी डाटा रिडक्शन की होती है। डाटे को ब्रॉडर से ख़ास प्री डिफाइंड कैटेगरीज के अंदर रिड्यूस करना, कम उधर लेके आना। जबकि Qualitative Research में आप डाटा को एक्सप्लेन करते हैं, उसकी रिडक्शन पे फोकस नहीं करते, उसकी वजाहत पे फोकस करते हैं। इसी तरह अगर आप स्कोप ऑफ इंक्वायरी की बात करें तो Quantitative स्टडीज़ में आप स्पेसिफिक क्वेश्चंस लेते हैं या हाइपोथेसिस लेते हैं और फिर डाटा कलेक्ट करके उन हाइपोथेसिस की वेरिफिकेशन करते हैं। जबकि Qualitative स्टडीज़ में तो हाइपोथेसिस होते नहीं, क्योंकि आप बेसिकली स्पेसिफिक इंस्टांसेस को लेके उन्हें एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो आपके पास स्कोप जो है वो ब्रॉडर होता है। आप किसी क्वेश्चन के अगेंस्ट आंसर नहीं दे रहे होते, आप असल में मुख्तलिफ फिनोमेनाज को समझने के लिए एविडेंस कलेक्ट करते हैं और उन एविडेंसेस को एक्सप्लेन करते हैं in order to understand that phenomena.
सो, वहाँ पे स्कोप ऑफ इंक्वायरी एक्सप्लेनेशन के मुतल्लिक है, वेरिएशन को एक्सप्लेन करना, जबकि Quantitative में जो इंक्वायरी की नेचर है वो प्री डिसाइडेड क्वेश्चंस को आंसर करने की पे फोकस्ड है। जो आप काम आसानी से Quantitative स्टडीज़ में कर सकते हैं वो है लार्जर सैंपल लेना, रिप्रेजेंटेटिव सैंपल ऑफ पॉपुलेशन, उससे ज़रिए से एक फ़िक्स स्ट्रक्चर में डाटा इकट्ठा कर लेना, उसको स्टैटिस्टिकल एनालिसिस से बआसानी समराइज़ कर लेना, इन्फ्रेंसेस ड्रॉ कर लेना और जनरलाइजेशंस बना लेना, ये इसका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। जबकि इसके मुकाबले में Qualitative Research में वैल्यू रिचनेस ऑफ डाटा पे है। वैल्यू उसकी इस बात पे है कि जो कुछ भी आप उसमें से इन्फर करेंगे वो उसकी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड करेगा। रिच होने से ये मुराद है। डेप्थ होने से मुराद है कि मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन से वो बात वेरीफाई हो रही होगी, लेकिन क्योंकि ये कम लोगों पे स्टडीज़ की जा सकती हैं, इतनी डेप्थ में इतनी डिटेल में आप एक बहुत बड़े सैंपल पे स्टडी नहीं कर सकते, तो इसमें अमूमन सैंपल साइज़ छोटा होता है, बल्कि मेरे अपने ख्याल में तो उसको सैंपल नहीं कहते, पार्टिसिपेंट्स लेते हैं आप स्टडी में, उन पार्टिसिपेंट्स की तादाद महदूद होती है, उनसे हासिल की गई इंफॉर्मेशन को आप डिटेल में पढ़ते हैं। So richness of data, depth of information तो मौजूद है, लेकिन जनरलाइजेबिलिटी ना पर्पज़ है ना उसका फोकस होता है। आप नैरेटिव एक्सप्लेनेशंस जो हैं वो इसमें तलाश करते हैं चीज़ों की। इसी तरह इसके डिसएडवांटेजेस में अगर या वीकनेसेस में जाएं अब इन दोनों की, तो Quantitative की वीकनेस क्या है, ये सुपरफिशियल सा होता है, इसमें डेप्थ नहीं होती, इसमें विड्थ बहुत होती है। आप जो जो चीज़ इन्फर कर रहे हैं ऑन सरफेस वो तमाम चीज़ें जनरलाइजेबल होती हैं एक एक्सटेंट तक, लेकिन अगर आप उनको डिग डाउन करें, उनकी तफसीलात में जाएं, तो आपको उसके अंदर प्रॉब्लम्स नज़र आने शुरू हो जाते हैं। पार्टिसिपेंट्स जो हैं वो एक पर्टिकुलर लेवल तक अपनी राय देते हैं, उस उस राय के अंडरलाइंग जो ख़यालात होते हैं उनके, वो उनको आप एक्सप्लोर नहीं करते। जबकि Qualitative Research में स्मॉल सैंपल लेते हैं, लेस पार्टिसिपेंट्स लेते हैं, नॉन जनरलाइजेबल होता है, लेकिन वो पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं करता, लेकिन डेप्थ उसका स्ट्रेंथ होती है। तो ये दो तरह अगर आप इनको कंपेयर करें कि इनकी वीकनेसेस क्या हैं, इनकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, तो आपको नज़र आएगा कि इनके ज़रिए से की हुई रिसर्च में आप किन बातों पे रिलाय कर सकते हैं और किन बातों की डेफिशिएंसी रह जाती है। सो, अब इस कंपैरिजन को अगर आप ज़हन में रखें और इसको कनेक्ट करें पीछे रिसर्च की अप्रोच के साथ और फ़िलासफ़ीज़ के साथ, तो आपको एक बड़ी क्लियर अलाइनमेंट नज़र आती है कि इनमें से हर एक एक दूसरे के साथ ओवरलैप नहीं करता, बल्कि इनकी अपनी एक लाइन ऑफ एक्शन है।
ये लाइन ऑफ एक्शन जब तक आपके जहन में क्लैरिटी से नहीं रहेगी, आप किसी भी तरह की रिसर्च को करेंगे तो उसमें कन्फ्यूजन्स और और अनअंडरस्टैंडेबल चीज़ें होना शुरू हो जाती हैं। सो ये अलाइनमेंट अपने जहन में इस गुफ्तगू के नतीजे में अगर आप दुरुस्त कर सकें तो इस मॉड्यूल का मकसद ये हासिल करना है।